दोस्तों, भारत ने अपनी आज़ादी के बाद एक बेहद ही मुश्किल दौर देखा, क्योंकि उस समय ज्यादातर चीजें विदेशों से इंपोर्ट की जाती थी भारत में, या जो भी चीजें भारत में बना करती थी उनकी क्वालिटी अच्छी नहीं होती थी। इनमें से एक घड़ी भी थी, क्योंकि भारत में जो घड़ियां उस समय बनती थी वो सिरेमिक की बनती थी और वो जल्दी टूट जाया करती थी या जल्दी उनको मेंटेनेंस की जरूरत पड़ जाती थी। तो उस समय जो घड़ियां भारत में इंपोर्ट होती थी वो जापान से आया करती थी, लेकिन वो बेहद ही महँगी होती थी, जिसे कि एक आम भारतीय अफोर्ड नहीं कर सकता था। तो इस वीडियो में आज हम बात करेंगे किस तरह से Ajanta घड़ी ने भारत में हर घर में एक घड़ी का सपना पूरा किया। दोस्तों, ये स्टोरी बहुत ही इनोवेटिव है, आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हैं digitalodd। तो दोस्तों, ये कहानी है उद्धव जी पटेल की, जो कि गुजरात के एक किसान परिवार से बिलोंग किया करते थे। उन्होंने बीएससी तक की पढ़ाई पूरी की, इसके बाद उन्होंने स्कूल टीचर का काम करना शुरू किया था। उद्धव जी के छह बच्चे थे, जिस वजह से एक स्कूल में पढ़ाने से उनका घर का खर्च नहीं चल पाता था। उद्धव जी गुजरात में एक जगह है मोरबी, वहां से बिलोंग किया करते थे, जहां पे सिरेमिक की घड़ियां बना करती थी। उद्धव जी ने देखा कि घड़ियों का जो बिजनेस है वो बहुत ही अच्छा चल सकता है, इसलिए उन्होंने सोचा कि हम घड़ी का कारोबार शुरू करेंगे। और साल 1971 में अपने एक दोस्त के साथ मिलकर उद्धव जी ने एक जगह किराए पे लिया और एक लाख रुपए में घड़ियों का काम करना भारत में शुरू किया। उद्धव जी ने इस कंपनी का नाम Ajanta transistor clock manufacturing company रखा। दोस्तों, उद्धव जी धीरे धीरे मार्केट समझते गए और उन्होंने अलग अलग तरह की जो घड़ियां विदेशों से इंपोर्ट होती थी उस तरह की घड़ियां बनाना शुरू किया। जैसे कि अगर हम बात करें कि winding clock, musical clock, key clock, इन सब चीजों का उस समय चलन भारत में बहुत ज्यादा था। तो उन्होंने इसी टाइप की जब घड़ियां मार्केट में बनाई तो वो घड़ियां बिकना शुरू हो गई थी। उद्धव जी को दिख रहा था कि सेल्स तो उन्हें आ रही है, लेकिन अभी उनके क्वालिटी में बहुत ज्यादा अच्छी पकड़ नहीं थी, क्योंकि ज्यादातर जो घड़ियों की स्ट्रिप्स होती थी वो जापान से ही भारत में इंपोर्ट हुआ करती थी। उद्धव जी घड़ियां बनाते भी थे और इस मार्केट को समझते भी जा रहे थे कि क्या-क्या नए-नए चेंजेस होते हैं। तो इसके बाद उन्हें पता चलता है कि जापान में क्वार्ट्ज की नई टेक्नोलॉजी आ गई है घड़ियों को बनाने की, जिससे घड़ियां बेहद एक्यूरेट होती हैं, उनको बनाना बहुत आसान होता है और उसमें मेंटेनेंस की भी ज्यादा जरूरत नहीं होती है। तो उद्धव जी 1975 में अपने बेटे के साथ जापान जाते हैं और वहां से वो क्वार्ट्ज टेक्नोलॉजी सीख के आते हैं और भारत आने के बाद उन्होंने सबसे पहली क्वार्ट्ज की घड़ियां बनाना चालू की, जिसका नाम उन्होंने रखा जनता घड़ी। दोस्तों, ये घड़ी भारत में बहुत जल्दी तुरंत पॉपुलर हो गई थी। घर घर में जनता घड़ी की डिमांड होने लगी और उद्धव जी के पास अब जो मैन पावर था वो बहुत ही कम हो गया, क्योंकि इतनी ज्यादा डिमांड उनके पास आ रही थी जिसे कि उनकी टीम फुलफिल नहीं कर सकती थी। दोस्तों, उस समय उनको वर्कफोर्स मिलना बहुत ही मुश्किल हो रहा था, क्योंकि जो उनकी गुजरात में ज्यादातर लोग थे वो खेती का काम करना चाहते थे या जिनको कुछ ज्यादा पैसे कमाने थे वो साउथ गुजरात जाया करते थे और वहां पे डायमंड की पॉलिशिंग का काम किया करते थे। तो इनके साथ कोई भी काम करने को नहीं तैयार था। तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना मैं महिलाओं को इस काम से जोड़ूं, क्योंकि महिलाएं तो हमेशा घर ही में रहती हैं।
तो इसके बाद उद्धव जी हर घर जाते हैं और महिलाओं को अप्रोच करना शुरू करते हैं अपने बिजनेस में काम करने के लिए। लेकिन कोई भी अपनी बहू बेटियों को अपने घर से नहीं भेजना चाहता था, क्योंकि भारत का कुछ ट्रेडिशन ही ऐसा था। दोस्तों, बिजनेस एक ऐसी चीज है जिसमें आपको कोई एक तरीका नहीं चलता है तो आपको तरीका बदलना चाहिए। उद्धव जी ने भी यहाँ पे तरीका बदला और उन्होंने सोचा कि मैं एक वुमेन का एग्जाम्पल सेट करूं जिसको देख के और वुमेन मोटिवेट होके हमारे बिजनेस में आए। तो यहाँ पे उद्धव जी के बेटे प्रवीण की वाइफ वनीता बेन ने सबसे पहले इस Ajanta watch की कंपनी को ज्वाइन किया एज ए एम्प्लॉय। ये पहली वुमेन एम्प्लॉय थी इस कंपनी की और इनको देख के अब और ज्यादा वुमेन आने लगी इनकी कंपनी में काम करने। लेकिन अब वुमेन्स के साथ कई समस्याएं इन्हें दिखाई थी। सबसे पहले उनकी सेफ्टी का इशू था। दूसरा जो इशू यहाँ पे आता था कि वुमेन्स ज्यादा ट्रेंड नहीं हुआ करती थी, उनको ये काम नहीं आता था। तो अब उन्होंने दो काम करना शुरू किया। सबसे पहले तो इन्होंने बसेस की फैसिलिटी कराई कि रोज सुबह 9 बजे जितनी बसेस हैं वो सारी वुमेन्स को पिक करके उनके घरों से Ajanta जो घड़ी की जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है वहां पे लेके आएंगे और उसके बाद अंधेरा होने से पहले ही उन सबको उनके घर पे जाके छोड़ के आना है। दूसरी चीज, अब वुमेन्स को ट्रेन करने की बारी थी, तो उन्होंने वुमेन्स को सिखाना चालू किया कि डिसिप्लिन कैसे रखते हैं, घड़ियां कैसे बनाई जाती हैं, अपने पैसे का सही इस्तेमाल कैसे करते हैं। तो यहां पे इन्होंने वुमेन्स को एजुकेट किया, जिस वजह से वुमेन्स इनके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण पिलर साबित हुई। आज भी साढ़े चार हजार से ज्यादा औरतें Ajanta घड़ी में काम किया करती हैं। Ajanta घड़ी अब भारत के हर घर की पहचान बनती जा रही थी, क्योंकि इनके पास एक बहुत अच्छी वर्कफोर्स थी। ये जितना रॉ मटेरियल था वो सस्ते से सस्ता ताइवान और चाइना से इंपोर्ट किया करते थे और अपने प्लांट पे ये मैन्युफैक्चर करना शुरू कर दिया था इन्होंने। अब 1991 के बाद इन्होंने घड़ियों के अलावा और कई सारी चीजों को समझना चालू किया जो कि भारत में नई डिमांड पैदा हो रही थी। पहला तो टेलीफोन की डिमांड हो रही थी, दूसरा भारत में कैलकुलेटर्स की अब डिमांड बढ़ रही थी। इन्होंने सोचा कि जो मेरी Ajanta है वो घड़ियों के लिए सबसे ज्यादा फेमस है, तो इन्होंने एक नया ब्रांड अपना लॉन्च किया Orpat नाम का। दोस्तों ये Orpat नाम भी यहाँ पे इनके ही नाम से जुड़ा हुआ है। अगर हम समझें कि उद्धव जी राघव जी पटेल, इसी नाम से Orpat भी बनता है। आज Orpat इंडिया का एक बहुत बड़ा ब्रांड है। तो यहाँ पे इन्होंने सोचा कि एक नया आइडेंटिटी हम मार्केट में लाते हैं और इसीलिए Orpat की शुरुआत करी। अब ये लोगों का भारत में मूड समझ रहे थे कि लोगों की अब स्पेसिफिक क्या रिक्वायरमेंट आ रही है। तो यहाँ पे इन्होंने देखा कि भारत में अब इलेक्ट्रिक फैंस की रिक्वायरमेंट बढ़ती जा रही है, यहाँ पे भारत में अब आयरन, स्टीम आयरन की डिमांड बढ़ती जा रही है, अब उसके बाद भारत में ब्लेंडर की भी डिमांड बढ़ती जा रही है। तो इन्होंने वो चीजें बनाना चालू किया जो एक आम घर की जरूरत है, जिस वजह से ये बल्क में चीजें बेच सके और इनको एक बड़ा प्रॉफिट हो। और दोस्तों ये अपने काम पे बहुत ही सही भी साबित हुए। धीरे धीरे Orpat पूरे भारत में पॉपुलर हो गई। इसके बाद इन्होंने Orpat में अपना पूरा मैन्युफैक्चरिंग इसी प्लांट पे करना चालू कर दिया। फिर वो चाहे आयरन की मोल्डिंग हो या फिर पीसीबी प्लेट बनाना हो, सब कुछ अब ये अपना प्लांट पे करने लगे। ये रॉ मटेरियल्स भी बाहर से इंपोर्ट करना इन्होंने बंद कर दिया, क्योंकि इन्होंने इन्हें अपनी क्वालिटी और अपनी टीम पे ज्यादा भरोसा था, जिस वजह से Orpat क्वालिटी प्रोडक्ट देने लगी। इन्होंने दो चीजों पे सबसे ज्यादा फोकस किया, एक तो प्राइस अफोर्डेबल हो, दूसरा इनका क्वालिटी बहुत बेस्ट हो, क्योंकि ये दोनों चीजों से मिडिल क्लास को टारगेट किया जा सकता है।
लेकिन दोस्तों समय के साथ कुछ बड़े ब्रांड्स भारत में आते गए, जैसे कि हैवेल्स हो गया, कैशियो हो गया, फिलिप्स हो गया और कई सारे नए नए ब्रांड्स भारत में आते गए। लेकिन दोस्तों Ajanta और Orpat दोनों ने भारत में अपनी पकड़ हमेशा बनाए रखी। आज के डेट में भी इनके पास 1200 करोड़ से भी ज्यादा इनका टर्नओवर है और ये 45 कंट्री से भी ज्यादा ये काम किया करते हैं और ये भारत में इनके 450 से ज्यादा डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं। आने वाले टाइम में ये इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज की चीजों में काम करने की तैयारी कर रहे हैं और ये अपना जो टोटल सेल्स है उसको ये ढाई हजार करोड़ तक लेके जाना चाहते हैं 2025 तक। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, इनका जो वुमेन कंट्रीब्यूशन है ये इसको जस्ट डबल करना चाहते हैं, मतलब ये दस हजार से ज्यादा वुमेन्स को ये अपने यहाँ एम्प्लॉय की तरह जोड़ना चाहते हैं। दोस्तों Ajanta की बिजनेस से हम क्या लर्निंग ले सकते हैं, तो हमें यहाँ पे समझना होगा 1975 के समय उन्होंने इंडिया का मार्केट समझा। इंडिया में वाइंडिंग क्लॉक चल रही थी, इंडिया में म्यूजिकल क्लॉक चल रही थी, तो उन्होंने उसी तरह की घड़ियां बनाना भारत में चालू किया। उसके बाद इन्होंने वही नहीं रुके, ये इनोवेशन करते गए। ये अपना पॉकेट से पैसा लगा के, उस समय दोस्तों कोई जापान नहीं जाता था, ये जाके सीख के आए और इन्होंने क्वार्ट्ज की घड़ियों से भारत में एक नया इनोवेशन ला दिया। तो अगर आपका बिजनेस अभी बहुत अच्छा भी चल रहा है तो हो सकता है कोई नया प्लेयर आके आपके मार्केट को बीट कर जाए। इससे बेहतर है कि आप अपने प्रोडक्ट को इनोवेट करते रहिए। यही Ajanta की घड़ियों ने यहाँ पे किया। दूसरी, अगर हम इनसे बिजनेस की लर्निंग समझ सके तो इन्होंने मिडिल क्लास को टारगेट किया और मिडिल क्लास की दो जरूरतें हैं, चीजें सस्ती हो और चीजों की क्वालिटी बेहतर हो, जिससे कि वो 20 30 40 साल चल सके। आज भी Orpat के जो पंखे हैं वो घरों में 10-20 साल से लगे हुए हैं। इस वजह से Orpat और Ajanta घड़ियां भारत में इतना बड़ा नाम है। तो दोस्तों अपने इसी बिजनेस एक्यूमेन की वजह से उद्धव जी ने भारत के हर घर में घड़ियों का सपना पूरा किया था। तो एक लाइक तो दोस्तों इनके लिए बनता ही है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो वैसे इंफॉर्मेटिव लगी है तो आप वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन भी प्रेस करिएगा और मिलेंगे अगली वीडियो में हम फिर से।